नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anjana Chauhan. दोस्तों, आज बालों को काला करने के लिए, हेल्दी करने के लिए ऐसी चीज़ बताने जा रही हूं कि शायद ही आपने अपने घर में बाल काला करने के लिए ऐसा पाउडर बनाया हो, कभी भी नहीं बनाया होगा, लेकिन अब आप इसे ज़रूर बनाइएगा। बहुत कमाल का पाउडर बताने जा रही हूँ, बनाओ के, बना के आपको दिखाऊंगी, ठीक है। ऐसा चीज़ बना के रखेंगे ना, चाहे बच्चों को लगाइए चाहे अपने लगाइए, बाल काले होंगे, मजबूत होंगे, झड़ेंगे नहीं। और नेचुरल हेयर डाई आज कैसे बनती है, कमाल की वीडियो है दोस्तों, जरूर फॉलो करिएगा, ठीक है। आंवला से बताने जा रही हूँ और इसमें कई चीज़ें ऐड करूंगी, ठीक है। आंवला में बहुत सारा vitamin C, calcium, iron, phosphorus, protein, मतलब कोई ऐसी विटामिन नहीं है जो आंवला में नहीं पाई जाती। इसका जूस, इसका जूस जब मैं गुड़ डाल के बनाती हूँ ना, तो सोच लीजिए मौसमी, अनार, सेब, हर जूस को फेल कर देता है आंवला का जूस, इतना टेस्टी होता है, ठीक है। जब तक आंवला आ रहा है कोशिश करिए डेली एक गिलास जूस पीने का। ठंडी में आंवला बनाया गया है तो कुदरत ने कुछ सोच के ही इसको बनाया होगा। ठंडा है पर ठंडी में बनाया गया, भाई क्यों बनाया गया, बहुत ही हेल्दी होता है, ठीक है। इसको काट लीजिए, सफेद बालों के लिए वरदान का काम करता है ये आंवला, ठीक है। आपके हेल्थ के लिए, पेट के लिए, स्किन के लिए, हर चीज के लिए। अब इसको मैं क्रश करूंगी, ठीक है। इसमें डाल दूंगी बहुत ही जल्दी, बस फटाक से एक बटन बस ऑन करो और ये सब पूरा क्रश हो जाता है बहुत इजीली। सारा काम, चाहे गाजर कसना हो, कोई भी चीज़ कसना हो, ये कमाल की चीज़ है मेरे पास दोस्तों, बड़ा काम आसान कर देती है, ठीक है। अब तवा चढ़ाना है, तवे को गर्म कर लीजिए, उसके बाद इस आंवले को इसी तवे में डाल दीजिए। थोड़ा सा मेहनत है पर जो तैयार होगा ना लास्ट में, आप हैरान रह जाओगे। इसको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे कि इसे आप एक बार ज़रूर बना के रख लीजिए। और मतलब हर उम्र के बच्चों को जो नहीं सफ़ेद सफ़ेद बाल इतनी छोटी सी उम्र में होना शुरू हो जाते, दो बाल भी होना शुरू हो जाए ना, ये लगाइए, कोई केमिकल नहीं लगेगा, ठीक है। अब आप मेथी, तीन चम्मच मेथी इसी आंवला में डाला जाएगा। जब आंवला आधा भूंज लीजिए तब मेथी डालिएगा, जब आधा हल्का सा ब्राउन रंग का हो जाए, ठीक है। उसके बाद कलौंजी, मेथी कलौंजी एक ऐसी चीज़ है, कोई कल्चर ऐसा नहीं है जो मेथी कलौंजी नहीं जानता और बालों के लिए ये हैरान कर देने वाला रिजल्ट देता है। ऐसा नहीं है कि ये भी कोई नहीं जानता, ठीक है। डाई मत लगाया करें, आपकी आंखों के लिए नुकसान होता है, आपके चेहरे के लिए नुकसान होता है। मतलब किसी किसी को तो चेहरे में कितनी सारी प्रॉब्लम आ जाती है स्किन पे, अगर वो डाई लगा लेते हैं, आंखें तो बिल्कुल चली ही जाती हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं। तो अभी से ऐसी शुरुआत करें तो आपका स्किन, आपकी आंखें बची रहेंगी। भाई पचास साठ में शुरू करेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। अब ये हल्दी ले रही हूँ। हल्दी अगर डैंड्रफ हो चुका है, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो चुका है, तो हल्दी कमाल का काम करती है।
आपके बालों को घना करती है, सिल्की बनाती है, मतलब एक मजबूत चीज देती है हल्दी। अगर आप नहीं जानते तो आज जान लीजिए, हल्दी कमाल की चीज है आपके बालों के लिए, जुएं के लिए भी हल्दी कमाल की चीज है। हल्दी भी इसमें डाल दी जाएगी, इतना भूना जाएगा कि इसको सबको एकदम काला कर दिया जाएगा। ठीक है, तेज आंच में भून सकते हैं, इसमें कोई धीमे आंच की जरूरत नहीं है दोस्तों। ठीक है, अब इसमें मैंने गुड़हल के फूल का पाउडर डाला है और एक चम्मच इसमें भृंगराज डालूंगी। भृंगराज सर्वगुण संपन्न बालों का राजा है ये। ठीक है, बाल काले करने के लिए, बाल घने करने के लिए, हर चीज के लिए ये है। अब देखो उसको डाल के मैंने फिर से भून लिया एक बार। ठीक है, बहुत फास्ट में दिखा रही हूँ कि वीडियो कहीं बड़ी ना हो जाए। ठीक है, मैं अपने ऊपर जो है अपनी चलती हुई वीडियो लगाई हूँ क्योंकि मेरी वीडियो कोई दूसरा लेकर के फेसबुक पे डाल देता है। ठीक है, और मेरी वीडियो से वो पैसा कमा रहा है, तो इसलिए मेरा चेहरा जो है जीता जागता इसमें वीडियो में होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मैंने अपनी जो है ऊपर वीडियो अपनी लगाई है, क्लिप लगा दिया अपना। अब देखिए ये भुन गया है, अब इसे ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद क्या करना है, मिक्सी के जार में डालिए और एक फाइन पाउडर बनाइए, एकदम फाइन बन ही जाएगा। अगर फाइन नहीं बन पाता है तो आप इसको छन्नी से, चलनी से, किसी भी चीज़ से आप इसको चाल लीजिएगा। ऐसी डाई है दोस्तों कि आंखें अगर बचाना है तो आपको ये बना ही लेना चाहिए और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। अगर किसी कांच के शीशी में भर के रखते हो और कभी कभार जैसे थोड़ा टाइम होगा तो थोड़ा धूप में रख दीजिएगा ना, तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। लगाने का तरीका कई है, एलोवेरा जेल में मिला के लगा सकते हो। इसको एक रात पहले लोहे के किसी बर्तन में भिगो दीजिएगा, इसमें जब आयरन छूटेगा तो इसका कमाल और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। देखिए इसका मैं आपसे यकीन नहीं, मतलब मैं धो रही थी ना, पानी से मैं धो रही थी, फिर भी ये मेरे हाथों से छूट नहीं रहा था, बिल्कुल यकीन माने इस चीज़ का। अब आपको एक लोहे का छोटा सा बर्तन लेना है, चाहे बड़ा जो भी लीजिए, मेरे पास ये है, तो इसमें एक से दो चम्मच डाल दीजिए और थोड़ा सा पानी डाल करके एक रात के लिए इसको छोड़ दीजिएगा। अब जब सुबह देखेंगे तो इसको छान लीजिएगा, इसको सुबह छानना है, छान लीजिएगा, थोड़ा सा कण होंगे ही, या तो इसका पाउडर ही छान के रख लीजिए। उसके बाद इसको कॉटन से, चम्मच से, किसी भी तरह से इसको अपने बालों में लगाइए, बच्चों के बालों में लगा दीजिए। तेल में लगाएंगे तो आपको बाल धोना पड़ेगा, अगर पानी में लगाएंगे घोल के तो आपको बिल्कुल बाल धोने की दो दिन तीन दिन कोई ज़रूरत नहीं है। सफ़ेद बाल आपके काले दिखने लगेंगे। और वो जो पाउडर था उसको हाथ में भी लेकर के, चम्मच में भी लेकर के, एलोवेरा में मिला के लगाइएगा। अगर बाल धोना है तो ही तेल में मिला के आप लगाइएगा, नहीं तो तकिया वकिया खराब हो जाती है। देखिए क्या कमाल का है। हम्म, इसको आगे आगे जैसे बाल सफ़ेद हो जाते हैं ना, मुंह धो तो आगे ही जल्दी बाल सफ़ेद होने लगते हैं। तो बस इसको इसी तरह से लगा के छोड़ दी। अब मुझे बाल धोने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी।
जो सफ़ेद बाल हैं वो एकदम काले काले से लगेंगे। कोई ज़रूरत नहीं है कि कहीं कहीं जाना पड़ गया अचानक। ये पाउडर है ना दोस्तों, अगर ये पाउडर आपके पास है तो एलोवेरा में जल्दी से घोलिए, ये पानी में घोलिए, ये ऐसे ही पाउडर अपने बालों में इसे लगा लेंगे ना, पूरे बाल आपके काले हो जाएंगे। और ये हेल्दी भी, बालों को हेल्दी बनाएगा क्योंकि इसमें कलौंजी मेथी ऐड हो चुकी है। हल्दी डैंड्रफ के लिए कमाल की चीज़ है। हल्दी को ऐसे ही पानी में घोल के स्प्रे करें, डैंड्रफ पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे। मेरे चैनल को फॉलो।